हेलो स्टूडेंट, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का अपने परिवार pvrstudy में। दोस्तों, आज से आपकी क्लास सेवन की math शुरू होगी। ये आपका पहला पार्ट होगा जिसमें आपको ये दिखा दिया जा रहा है कंटेंट इसमें क्या-क्या होंगे। तो भैया पहला पार्ट होगा आपका पूर्णांक, फर्स्ट अध्याय होगा पूर्णांक, जिसे आप लोग जानते हैं इंटीजर भी कहा जाता है। दूसरा भिन्न और दशमलव होगा, यानी कि फ्रैक्शन एंड डेसिमल। तीसरा आंकड़ों का प्रबंधन, आपने देखा होगा, इसके बारे में हमने पिछली क्लास में भी बताया था। उसके बाद सरल समीकरण होगा, यानी कि सिंप्लीफिकेशन एंड इक्वेशन का कॉन्सेप्ट होगा। रेखा एवं कोण, फिर छठा चैप्टर होगा त्रिभुज और उसके गुण, त्रिभुज के बारे में हम पढ़ेंगे। और सातवां भी त्रिभुज पर आधारित चैप्टर होगा, इसमें हम त्रिभुज की सर्वांग समता का अध्ययन करेंगे। आठवां चैप्टर होगा राशियों की तुलना करना। नाइन नंबर होगा रैशनल नंबर, और उसके बाद दसवां नंबर होगा प्रायोगिक ज्यामिति, जो कि आपने छठवें में भी पढ़ा था, प्रैक्टिकल ज्योमेट्री, है ना। उसके बाद हम आगे बढ़ेंगे तो पेरीमीटर एंड एरिया ग्यारह नंबर, बारह नंबर चैप्टर होगा बीजीय व्यंजक, घातांक और घात समिति, ठोस आकारों का चित्रण। तो इस तरह से हम ये पूरा जो क्लास सेवन्थ का एनसीईआरटी math है इसे कंप्लीट करेंगे। चलिए शुरू करते हैं पहला अध्याय। साथियों, जैसा कि आपने देख लिया था, पहला अध्याय का नाम है पूर्णांक। पूर्णांक मीन्स होता है इंटीजर। इंटीजर क्या होता है इसके बारे में हम पहले भी आपको कई बार बता चुके हैं basic से, कि माइनस अनंत से लेकर के और प्लस अनंत तक की सभी संख्याएँ जो हैं वो क्या कहलाती हैं, पूर्णांक कहलाती हैं। क्योंकि पूर्णांक धन में भी होता है और ऋण में भी होता है, ये आप सभी जानते हो, है ना। पिछली कक्षा में हमने अध्ययन कर लिया है, ये सब निम्नलिखित जो भी तथ्य हैं इनको हम अध्ययन कर चुके हैं। तथ्य में से कुछ आपके सामने प्रस्तुत हैं। कह रहा कि एक धनात्मक पूर्णांक को जोड़ते हैं तो दाईं ओर चलते हैं, धनात्मक पूर्णांक को जोड़ते हैं तो दाईं ओर चलते हैं, एक ऋणात्मक पूर्णांक को जोड़ते हैं तो बाईं ओर चलते हैं। ये सब आप पहले ही पिछली क्लास में पढ़ चुके हो। बाकी पूर्णांक के बारे में हमने आपको और भी बहुत कुछ बता दिया है। तो यहाँ पर अब हम बात क्या करने वाले हैं, इसे आप ध्यान से देखना। देखो यार, इसमें भी पूर्णांक के बारे में बात होगी, लेकिन यहाँ पर हम मुख्य चीज़ें आपको बताएंगे। देखो, हम आ चुके हैं एक्सरसाइज 1.1 में। इसमें देखो क्वेश्चन आपके सामने ऊपर लिखा हुआ है, इसे ध्यान से देखना। कह रहा कि किसी विशिष्ट दिन यानी कि किसी स्पेशल दिन विभिन्न स्थानों के तापमानों को डिग्री सेल्सियस में दिखाया गया है, यानी कि संख्या रेखा पर इसे दिखाया गया है। तो नीचे जो कुछ सवाल पूछे गए हैं उनका जवाब दो जल्दी से फटाफट। चलो, ये संख्या रेखा आपको दिख रही है जिस पर आप देख रहे हो लाहौल स्पीति से लेकर बेंगलोर तक के तापमान दिखाए गए हैं, है ना। तापमान का थोड़ा सा क्रम समझना, बीच में जीरो है, इधर पाँच है, यहाँ दस है, ये पंद्रह है, बीस है, पच्चीस है। इधर साइड देखो ये माइनस का पाँच है और ये माइनस का दस है। अब ध्यान से समझो, क्वेश्चन पहला पूछ रहा है इसके माध्यम से कि इस संख्या रेखा को देखिए और इस पर अंकित स्थानों के तापमान लिखिए। तो चलो भैया सभी स्थानों के तापमान बता दो फटाफट।
तो अगर हम बात करें लाहौल स्पीति की, तो यहाँ का तापमान माइनस दस डिग्री सेल्सियस है, दिख रहा है जो कि यहाँ पे देखो। इसके आगे अगर हम बात करें श्रीनगर की, तो आप देख रहे हो श्रीनगर माइनस पाँच से जो है ज़्यादा है यहाँ का तापमान और जीरो से कम है। तो भैया जीरो से कम कितना है, यहाँ पे अगर ध्यान दो तो कितने पार्ट में बटा है, वन टू थ्री फोर और ये फाइव, पाँच पार्ट में बटा है ना। तो ये यहाँ से देखो अगर हम बात करें पाँच पार्ट में है तो ये दूसरा नंबर पे है, दूसरा नंबर पे है ना। मतलब कि आप ये कह सकते हो ये पाँच अगर पार्ट में इसे बांट रहे हो तो जीरो पॉइंट अगर हम बात करें तो ऐसा बनेगा नहीं। आप जानते हो कि ये पॉइंट से बड़ा है तो भैया दो डिग्री सेल्सियस है। श्रीनगर का तापमान कितना है, माइनस दो डिग्री सेल्सियस है। देखो दूसरे नंबर पे है ना, माइनस दो डिग्री सेल्सियस है। इसी तरह अगर हम बात करें शिमला का, तो शिमला का तापमान कोई चिन्ह नहीं लगा है तो ये प्लस पाँच डिग्री सेल्सियस है। और उसके बाद आगे बात करें ऊटी का, तो ऊटी का तापमान आप देखो पंद्रह से थोड़ा सा कम है <clears throat> है ना। ये देखो दस है, ये ग्यारह है और ये बारह है, मतलब इसी में देखो एक बिंदी ग्यारह, एक बारह और एक ये तेरह, एक चौदह, एक पंद्रह, तो मतलब आप समझ लो सीधा सीधा चौदह है। कितना है, चौदह है, यानी कि फोर्टीन है। और अगर हम बात करें बेंगलोर की, तो बेंगलोर देखो यहाँ से दिख रहा है पच्चीस, कितना है, पच्चीस है। <clears throat> इस तरह से आप यहाँ के सारे सवाल का जवाब दे सकते हैं, इसमें कोई विशेष कॉन्सेप्ट नहीं है। तो अगर आप लोगों की इजाज़त है तो हम आगे बढ़ चलते हैं, इसमें कोई विशेष कॉन्सेप्ट नहीं है, ठीक है। हाँ, यहाँ पे क्वेश्चन और चलो मैं बता ही देता हूँ जब हम उसी टाइप का कर रहे हैं तो। कह रहा कि सोमवार को श्रीनगर का तापमान माइनस पाँच डिग्री था और मंगलवार का तापमान जो है दो डिग्री सेल्सियस कम हो गया, तो मंगलवार को श्रीनगर का तापमान क्या था? बुधवार को तापमान चार डिग्री सेल्सियस बढ़ गया, तो बुधवार को तापमान कितना था? देखो सिंपल सी बात है, <clears throat> कह रहा कि माइनस पाँच डिग्री सेल्सियस था श्रीनगर का तापमान, फिर दो डिग्री कम हो गया, तो भैया ध्यान से समझो माइनस का पाँच था, दो कम हो जाएगा अगर, तो फिर वहाँ का तापमान माइनस सात डिग्री हो जाएगा, ये बात याद रखना। देखो पहले से ऑलरेडी वो माइनस पाँच डिग्री था, दो और कम हो गया तो कितना हो गया, सात डिग्री सेल्सियस हो गया, वो भी माइनस में, ठीक है, इस बात को याद रखना। हाँ ये मत सोचना कि पहले माइनस का पाँच था फिर दो कम हो गया तो तीन हो जाएगा, तीन नहीं होगा, क्यों? क्योंकि ये माइनस में है। अगर ये माइनस में ना होता तब तीन हो जाता, अगर ये पाँच डिग्री प्लस में होता, दो डिग्री और कम होता तो फिर बचा हुआ तापमान तीन डिग्री होता, लेकिन ये माइनस में है इसलिए माइनस का क्या हो जाएगा आपका, सात हो जाएगा। वहीं कह रहा कि बुधवार का तापमान चार डिग्री बढ़ गया तो बुधवार को तापमान कितना होगा? तो भैया देखो यहाँ पर क्या कह रहा है, यहाँ पे तो कोई चित्र में कुछ दिया नहीं था, इसी से लेते हैं सोमवार मंगलवार। कह रहा कि सोमवार को बुधवार को चार डिग्री बढ़ गया, तो देखो पहले कितना था मंगलवार को, माइनस पाँच था, तो माइनस पाँच से जब चार बढ़ेगा तो इसका मतलब माइनस एक डिग्री बचा, ठीक है। बुधवार का तापमान जो है माइनस एक डिग्री, माइनस एक का मतलब जानते हो आप, समझ रहे हो कि नहीं? बहुत कड़ी ठंडी होती है, माइनस में चला जाएगा तो। इसके बाद एक और बात कर लेते हैं, अब आप लोग वहाँ तक आ ही गए हो तो। क्वेश्चन नंबर फोर बहुत ही ध्यान से देखो। कह रहा कि एक हवाई जहाज़ समुद्र तल से पाँच हज़ार मीटर की ऊंचाई पर उड़ रहा है। देखो थोड़ा कॉन्सेप्ट वाले क्वेश्चन होते हैं, बाकी ज़्यादा काम के नहीं है ये। हवाई जहाज़ क्या कर रहा है? समुद्र तल से पाँच हज़ार मीटर की ऊंचाई पर उड़ रहा है। आपने स्टेशन पर अक्सर देखा होगा, वहाँ लिखा होता है समुद्र तल से ऊंचाई चौरानवे है ना, किलोमीटर, तिरानवे किलोमीटर, ऐसे ऐसे लिखा होता है ना, या सेंटीमीटर, किलोमीटर, जो भी है आप समझते हो। तो समुद्र तल से क्यों नापा जाता है पता है? स्टेशनों की ऊंचाई, प्लेटफार्म जो होता है जहाँ पर, उसकी ऊंचाई समुद्र तल से इसलिए नापी जाती है क्योंकि हर एक स्टेशन, जो बड़े स्टेशन होते हैं वहाँ पर ये जानकारी लिखी होती है। तो इससे railway ड्राइवर ये भी अनुमान लगा सकता है कि भैया अगर मान लो प्रयागराज से अयोध्या जाना है, प्रयागराज स्टेशन पर जो समुद्र तल से ऊंचाई है वो मान लो चौरानवे किलोमीटर है और अयोध्या में जा कर के वहाँ पर ये बयासी है, तो वो ड्राइवर समझ जाएगा कि इधर को ढाल पड़ेगा भाई आगे, है ना। मतलब थोड़ा बहुत ऐसे कुछ होता है जहाँ तक मेरा अनुभव है। तो फिलहाल हम क्वेश्चन में बात करते हैं। कह रहा कि एक हवाई जहाज़ समुद्र तल से 5000 मीटर की ऊंचाई पर उड़ रहा है। एक विशिष्ट बिंदु पर हवाई जहाज़ समुद्र तल से 1200 मीटर नीचे तैरती हुई पनडुब्बी के ठीक ऊपर है। तो कह रहा कि पनडुब्बी और हवाई जहाज़ के बीच की ऊर्ध्वाधर दूरी कितना है। तो देखो भैया, हवाई जहाज़ उड़ा दो समुद्र तल से 5000 मीटर की ऊंचाई पर। मान लो यहाँ पे हवाई जहाज़ उड़ रहा है। अब समुद्र तल कहाँ है आपका? समुद्र तल मान लो ये है, बहुत ध्यान से समझो। उसके बाद क्या है, यहाँ पर नीचे ये 1200 मीटर की ऊंचाई पर ये मान लो एक पनडुब्बी है। अब कह रहा है ये दूरी बताओ कितना है, ये मतलब पनडुब्बी तो पानी में नीचे है 1200 मीटर, हवाई जहाज़ 5000 मीटर ऊपर है, तो हवाई जहाज़ और पनडुब्बी की दूरी कितना है। देखो बहुत आसान है, इसमें थोड़ा सा गुणा गणित लगाना है, ज़्यादा नहीं लगाना है। भैया समुद्र तल से जो इसकी ऊंचाई थी वो तो 5000 थी, आप सब देख रहे हो डंका के चोप पे दिख रहा है, और 1200 मीटर नीचे वाला है, तो सिंपल सी बात है, जोड़ दो वही जो भी है, 5000 में कितना जोड़ना है 1200 जोड़ दो, जो भी आएगा आपका उत्तर हो जाएगा। इस तरह से कितना हो जाएगा 6200 किलोमीटर। कितना हो जाएगा 6200 किलोमीटर। बात समझ गए ना? तो इस तरह से आपका ये क्या हो गया, ये आपका हो गया कुल टोटल ऊर्ध्वाधर ऊंचाई, ठीक है। चलो इसके बाद अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर दिख रहा है, आप इसे समझ लो और खुद से करना, मैं ये नहीं बताने वाला हूँ। पाँच नंबर और छः नंबर आप इसे खुद से करना, ठीक है।
देख लो और समझ लो अच्छे से। पाँच नंबर क्वेश्चन और छः नंबर क्वेश्चन आपके सामने दिख रहा है स्क्रीन पर। आप इसका स्क्रीनशॉट ले लो या वीडियो को रोक करके लिख लो, अगर कोई समस्या है तो आप निसंकोच बताना, ठीक है। सातवां आठवां ये भी कर लोगे आप, सातवां आठवां मैं बताऊंगा, ठीक है, ओके। तो उम्मीद करते हैं आप लिख लिए होंगे, हो गया होगा, तो फिर हम आगे बढ़ते हैं, ठीक है। चलिए देखो आठवां नंबर क्या कह रहा है। आठवां नंबर सवाल थोड़ा सा है समझने लायक। कह रहा है कि ए और बी के निम्नलिखित मानों के लिए ए माइनस माइनस का बी बराबर ए प्लस बी का सत्यापन कीजिए। कहने का मतलब इसको सिद्ध करने को बोल रहा है और ए के विभिन्न अलग अलग मान दिए गए हैं। तो भैया ये फार्मूला रखा गया है, इसी में रख करके इसको सिद्ध करना है कि कौन सत्यापित होता है और कौन नहीं सत्यापित होता है। तो चलो रख देते हैं। ये फार्मूला बहुत ध्यान से समझना। ए और बी का मान पहले वाले में कितना दिया, देखो इक्कीस और अठारह ना, तो चलो रख दो फटाफट। इक्कीस माइनस, ऊपर लिखूँ ना अच्छा रहेगा ना, चलो इक्कीस माइनस और बी का मान क्या है भैया अठारह, ठीक है, ओके। तो दूसरी साइड भी क्या हो जाएगा इक्कीस और धन अठारह, चूँकि दूसरी साइड प्लस है, तो इसका मतलब ये जो ब्रैकेट खुलेगा तो इक्कीस धन अठारह और बराबर इक्कीस धन अठारह, तो दोनों तरफ बराबर आएगा, जोड़ोगे तो सत्यापित हो तो गया पहला। बात समझ गए ना, इस तरह से सत्यापित करना है। दूसरा कह रहा है एक सौ अठारह और एक सौ पच्चीस, तो चलो इसको भी लिख लेते हैं। एक सौ अठारह माइनस ये माइनस का एक सौ पच्चीस बराबर, अगर इसे करोगे भाई भागो मत, तो एक सौ अठारह धन एक सौ पच्चीस आएगा। देखो सब सत्यापित हो जाएगा इस तरह से, ठीक है। चूँकि हम जानते हैं जब ये ब्रैकेट खुलता है तो प्लस हो जाता है, तो ये एक सौ अठारह धन एक सौ पच्चीस आ जाएगा और बराबर ये पहले से एक सौ अठारह धन एक सौ पच्चीस है, जोड़ोगे तो वही आएगा जो कुल आता है, आठ पाँच तेरह का तीन हासिल एक दो एक तीन एक चार और एक एक दो, दो सौ तिरालीस बराबर दो सौ तिरालीस आएगा। ये भी सत्यापित हो गया। बात समझ गए ना। तो इस तरह से ये कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया। चलिए आगे चलते हैं। इसमें देखो यार जो भी है तीसरा और चौथा, इसको खुद से करना, ठीक है। हाँ अगला समझने लायक है नाइन नंबर का बोल रहा है। नाइन नंबर बोल रहा है कि इसमें भैया चिन्ह लगाओ, चाहे इधर का उड़न खटोला चाहे इधर का। इसका मतलब क्या है जरा ध्यान से समझो। इन दोनों में कौन बड़ा है, देखो पहले तो आप मतलब समझ लो, फिर उसके बाद जो मर्जी वो करना। मतलब समझ लो। जैसे अगर मैंने कहा माइनस का फोर और ये प्लस का टू, इन दोनों में कौन बड़ा है, तो आप जल्दी से झट से जवाब दे दो। कुछ लोगों के मन में आ रहा होगा फोर बड़ा है, नहीं फोर नहीं बड़ा है, ये खोखलू है, ये माइनस में है, निगेटिव है। माइनस का दो रुपया किसी के पास अगर है और किसी के पास कुछ भी नहीं है, तो जिसके पास कुछ नहीं है वो ज़्यादा बलवान धनवान है, जिसके पास माइनस में है वो गरीब है, क्योंकि उसके पास कर्जा है, ठीक है। तो कोई भी संख्या माइनस में जितनी बड़ी होगी उसका मान उतना ही कम होगा। कोई भी संख्या माइनस में जितनी भी बड़ी होगी, जैसे देखो चाहे ये माइनस का दो सौ तीन है और ये जीरो है, तो बड़ा जीरो होगा, दो ये माइनस का दो सौ तीन छोटा है क्योंकि ये माइनस में है, तो जितनी बड़ी संख्या होगी उसका मान उतना ही छोटा होगा। तो इसी तरह से ये क्या कह रहा है, इन दोनों को हल करके जो भी आएगा उनमें इधर को लगाना, अगर ये बड़ा होगा ये बड़ा होगा तो इधर को लगाना है। सिंपल सी बात है, यहाँ माइनस आठ लगा है, ये प्लस माइनस ये भी माइनस हो जाएगा, तो ये माइनस माइनस का माइनस का बारह आएगा और इधर साइड में माइनस का आठ और धन ये हो जाएगा का भैया चार हो जाएगा, घटाओगे माइनस का चार आएगा। देखो इधर माइनस का बारह आएगा, इधर माइनस का क्या आएगा चार आएगा। अब बताओ इन दोनों में कौन बड़ा है। देखो जी जो भी संख्या बड़ी है अगर वो माइनस में है तो सबसे छोटी होगी, तो इसलिए बारह जो है क्या है छोटा है, ये चार बड़ा है, इधर को लगेगा। <coughs> बात समझ गए ना। चलिए तो इस तरह से आप पहला समझ गए हो। दूसरा वाले में देख लो, इसमें भी क्या करना है, हमें सिंप्लीफिकेशन जैसा कुछ करना है। इसमें भी ऐसा कुछ कह रहा है, माइनस का तीन और धन फिर ऋण जो भी है, तो देखो यार ये माइनस का तीन और ये माइनस का उन्नीस जुड़ेगा तो उन्नीस तीन कितना हो सकता है, उन्नीस एक बीस दो बाईस धन सात, यानी कुल मिला के इधर साइड में उनतीस आएगा। कितना आएगा, उनतीस आएगा। और अगले साइड की अगर हम बात करें तो क्या होगा पता है आपको, देखो ये ब्रैकेट खुलेगा तो माइनस हो जाएगा, माइनस का नौ और माइनस का आठ, माइनस सत्रह हो जाएगा, और पंद्रह माइनस सत्रह आपको पता है माइनस का दो आएगा। कितना आएगा, माइनस का दो। तो अब आप इतने में भी समझ गए होंगे कौन बड़ा होगा कौन छोटा होगा, इसको समझ गए ना। <clears throat> मतलब ये माइनस का दो आ रहा है और इधर साइड में उनतीस आ रहा है, तो भैया उनतीस बड़ा है, माइनस का दो छोटा है। क्यों? क्योंकि ये किसमें आ रहा था, प्लस में आ रहा था ना। तो इसे हल करके देखो, इसे नहीं देखो कोष्टक खुलेगा माइनस का तीन और ये माइनस का उन्नीस, तो उन्नीस तीन बाईस, माइनस का बाईस होगा यार, धन सात होगा। ये भी माइनस में आएगा, माइनस का बाईस आएगा ना, ये माइनस का दो आएगा, इसका मतलब फिर भी ये माइनस का दो बड़ा है। कौन सा बड़ा है, माइनस का दो बड़ा है, लेकिन माइनस का बाईस वाला छोटा है। समझ गए ना। इस तरह से आप जो भी और भी हैं इनको कर लेना, अगर कोई डाउट है तो बता देना, नहीं संकोच कमेंट कर देना, ठीक है। उसके बाद अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है कि पानी के एक तालाब में आ, अंदर की ओर सीढ़ियाँ हैं, एक बंदर सबसे ऊपर वाली सीढ़ी यानी कि पहले सीढ़ी पर बैठा हुआ है, तो पूछा क्या है, कह रहा है वह छलांग में तीन सीढ़ी नीचे की ओर, अगली छलांग में दो सीढ़ी ऊपर की ओर जाता है, तो कितनी छलांगों में वो पानी तक पहुंच जाएगा। देखो सिंपल सी बात है, कह रहा है कि सीढ़ियाँ, तीन सीढ़ियाँ जो है एक छलांग में वो नीचे की ओर जाता है, कितना, तीन, और फिर दो ऊपर को चला जाता है। तो देखो यार ऊपर को जो चला जाता है वो तो बात ख़त्म, उसमें से हट जा रहा है ना, तो तीन नीचे जा रहा था ना, उसमें से दो अगर हम घटा देंगे कितना बचेगा, एक ना, यानी कि वो एक छलांग में <clears throat> एक लेवल तक जा सकता है। तो वो पहली सीढ़ी पर है, उसे नौवीं पर जाना है। तो सिंपल सी बात है यार, एक बार कूदेगा तो दूसरे पे जाएगा, फिर एक बार कूदेगा तो तीसरे पे जाएगा, इस तरह से क्या करेगा वो, लगभग आठ बार कूदेगा ना तब पहुंच पाएगा, है ना। चलें आगे। देखो एक एग्जांपल और समझ लो। ऐसे पूर्णांक युग्म में लिखिए जिसका योग माइनस तीन है। तो इन पूर्णांक के बारे में भी समझ लो थोड़ा सा, ठीक है। कह रहा है कि ऐसे पूर्णांकों का युग्म बनाइए जिसका योग माइनस तीन है। तो माइनस तीन कब आएगा, जब माइनस में दो में माइनस का तीन, माइनस का एक जोड़ दो तब भी हो जाएगा, है ना। कहने का यह मतलब है कि माइनस एक में जब माइनस का दो जोड़ते हैं तो क्या होता है, ये इस तरह का पूर्णांक युग्म आ जाता है, ठीक है। और हाँ माइनस तीन लाना था ना, तो माइनस का दो में जब माइनस का ये जोड़ोगे तो ये माइनस का तीन आएगा। और कहना क्या था, यही ना। अगला कह रहा है ऐसे पूर्णांक युग्म लिखिए जिसका अंतर पाँच है, मतलब कई लिखना है। अगला देखो कह रहा है ऐसा पूर्णांक युग्म लिखिए जिसका योग माइनस सात है। ऐसा पूर्णांक युग्म बताओ जिसका योग माइनस सात है। देखो यार सिंपल सी बात है, ऐसा दो पूर्णांक युग्म बनाओ जिसका योग माइनस सात है। इसके लिए आप माइनस का पंद्रह और धन आठ कर लो। देखो ये जोड़ हो रहा है ना दोनों का, लेकिन इसका आंसर माइनस का सात आएगा। बात समझ गए ना। अगला कह रहा है अंतर क्या है, दस है, ठीक है। आगे चलें, चलो। ऐसा कह रहा है कि अंतर योग है, जीरो है, तो मतलब क्वेश्चन आप समझ रहे हो कि नहीं, जैसे मैंने बताया इसको आप कर सकते हो माइनस का पंद्रह धन आठ, तो ये माइनस का सात बन जाएगा।
उसके बाद क्या कह रहा है अगला, एक ऐसा ऋणात्मक पूर्णांक युग्म लिखिए जिसका अंतर क्या है, आठ है। एक ऐसा ऋणात्मक पूर्णांक युग्म लिखिए जिसका अंतर आठ है, इसको तो आप कर ही लोगे। एक ऋणात्मक पूर्णांक और एक धनात्मक पूर्णांक लिखिए जिसका योग माइनस पाँच है। तो भैया एक ऋणात्मक एक धनात्मक पूर्णांक लिखो जिसका योग माइनस पाँच है, तो माइनस का दस और धन पाँच कर दो तो क्या आएगा, माइनस का पाँच वैसे भी आएगा। चलें आगे, चलो <clears throat> ठीक है, इसको भी आप कर सकते हो। कह रहा है एक ऋणात्मक पूर्णांक और एक धनात्मक पूर्णांक लिखिए जिसका अंतर माइनस तीन है, इसको आप खुद से बता देना, ठीक है। हाँ, अगला कह रहा है निम्नलिखित कथनों को सत्य बनाने के लिए रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए, मतलब इसे सत्य हो जाए इसलिए रिक्त स्थान भरो, मतलब कहने का ये है इसको पूरा पूरा लगा दो, माइनस का आठ है और फिर प्लस, तो ये क्या करोगे माइनस का पाँच, बस हो गया बराबर, ठीक है। इसी तरह से आप इसमें भी कर लोगे, तो ये अगर आप कर लोगे तो ये लगभग पूरा चैप्टर आपका ख़त्म हो गया, ठीक है। तो इस क्लास में बस इतना ही। आप लोगों से निवेदन है अगर इसे आप यूट्यूब पर डेमो के रूप में देख रहे हैं तो कृपया दोस्तों में ज़रूर शेयर करें। अगर आप PVRstudy ऐप में देख रहे हैं तो आप इसे नोट्स ज़रूर बनाएं और एक तरफ से सब लिखते चलें, ठीक है ना। तो आपका ये ख़त्म हो गया 1.2 भी। मिलेंगे फिर नेक्स्ट क्लास में। जय हिंद, जय।